दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से। चलिए जानते हैं Bihar की ताजा खबरों को, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको Bihar की ताजा खबरें रोजाना मिलती रहे। सबसे पहली और बड़ी खबर, बक्सर में अश्विनी चौबे ने महागठबंधन सरकार को घेरा, कहा विपक्षी एकता की मीटिंग लंदन में करें या जर्मनी में जाएं। बक्सर पहुंचे केंद्रीय राज्य मंत्री अश्विनी चौबे महागठबंधन सरकार पर जमकर निशाना साध रहे हैं। 12 तारीख को होने वाली बैठक के स्थगित होने पर चुटकी लेते हुए जमकर हमला बोल रहे हैं। वहीं दूसरी ओर बुधवार को एक दिवसीय दौरे पर पहुंची आरजेडी के मोहनिया विधायक संगीता कुमारी ने भी बीजेपी पर जमकर हमला बोला। विपक्षी एकता की होने वाली मीटिंग पर अश्विनी चौबे ने कहा कि लंदन में कर ले मीटिंग या अमेरिका में, रूस या जर्मनी में कर लें, जनता ने पूरी तरह तय कर लिया है कि अगले सेवक नरेंद्र मोदी होंगे। अगली खबर, भागलपुर में जातिगत जनगणना को लेकर सियासत, राजद ने केंद्र सरकार से की जातिगत जनगणना कराने की मांग। Bihar में जातिगत जनगणना को लेकर सियासत गर्म है। एक ओर जहां केंद्र सरकार जातिगत जनगणना के समर्थन का विरोध कर रही है, वहीं दूसरी ओर Bihar में सत्ता पक्ष के द्वारा लगातार जातिगत जनगणना की मांग जारी है। हालांकि हाईकोर्ट के निर्देश पर जातिगत जनगणना को तीन जुलाई तक के लिए टाल दिया गया है। साफ तौर पर कहा गया है कि जनगणना केंद्र सरकार ही करा सकती है। वहीं राजद के द्वारा जातिगत जनगणना की मांग जारी है। इसको लेकर लगातार धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। सत्ता पक्ष में मुख्य दल के रूप में राजद इस मांग को लेकर लगातार बढ़ावा दे रही है। अगली खबर, 25 जुलाई को एनडीए में शामिल हो सकते हैं सहनी, फूलन देवी की शहादत दिवस पर पटना में करेंगे शक्ति प्रदर्शन। विकासशील इंसान पार्टी के मुखिया एक बार फिर एनडीए में शामिल हो सकते हैं। 25 जुलाई को इसकी आधिकारिक घोषणा हो सकती है। पार्टी सूत्रों के मुताबिक फूलन देवी की शहादत दिवस के मौके पर सहनी पटना में शक्ति प्रदर्शन करेंगे। माना जा रहा है कि इसी दिन सहनी बीजेपी के साथ गठबंधन की घोषणा कर सकते हैं। हालांकि अभी इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है। बताया जा रहा है कि मुकेश सहनी की बीजेपी के शीर्ष नेताओं से दो लेवल की मुलाकात हो चुकी है। यहाँ तक कि लोकसभा चुनाव में सीटों को लेकर भी लगभग सहमति बन गई है। अगली खबर, सिकंदरापुर में सात दशमलव तीन एक मीटर नीचे गई बूढ़ी गंडक। गर्मी परवान पर तेजी से नीचे जा रही नदियां समेत भूजल स्तर। गर्मी लगातार बढ़ने के कारण धूप और हवा आग उगल रही है। इस कारण जिले का भूजल स्तर भी तेजी से गिर रहा है। स्थिति यह है कि जिले से गुजरने वाली प्रमुख नदियां बूढ़ी गंडक व बागमती कई जगहों से सूख गई है। बूढ़ी गंडक का जल स्तर बुधवार को शहर के सिकंदरपुर में खतरे के निशान से रिकॉर्ड सात दशमलव तीन एक मीटर नीचे पैंतालीस दशमलव दो दो मीटर पर चला गया था। अगली खबर, भाजपा के रूडी का दावा, उनके प्रयासों से जेल से छूटे आनंद मोहन। सारण के भाजपा सांसद राजीव प्रताप रूडी ने बुधवार को दावा किया कि बाहुबली नेता आनंद मोहन को उनके प्रयासों के कारण जेल से रिहा किया गया है। उन्होंने कहा कि आनंद मोहन वर्षों से जेल की सजा काट रहे थे। मैंने उनके लिए अभियान शुरू किया जिससे उनकी रिहाई हुई। यह Bihar में मेरे अभियान की उपलब्धि है। रूडी ने यह भी दावा किया कि उनके अभियान के कारण नीतीश कुमार सरकार के जाति आधारित सर्वेक्षण पर पटना उच्च न्यायालय ने रोक लगा दी थी। इस पर राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट गई, लेकिन राहत नहीं मिली। उन्होंने कहा कि मैं शुरू से ही जाति आधारित सर्वेक्षण के खिलाफ था।
अगली खबर, ओडिशा रेल हादसे में Bihar के 50 लोगों की मौत, डीएनए से सबों की हो रही पहचान, लापता लोगों की संख्या में आई कमी। ओडिशा रेल हादसे में मौत के शिकार हुए सबों की पहचान डीएनए से कराई जा रही है। सबों की पहचान डीएनए सैंपल से किया जा रहा है। Bihar के सबों को भुवनेश्वर एम्स में बारह परिजनों के डीएनए टेस्ट करवाए गए। इधर ओडिशा रेल हादसे में Bihar के मरने वालों की संख्या पचास पहुंच गई है, जिसमें मुजफ्फरपुर के नौ, मधुबनी छह, भागलपुर सात, पूर्वी चंपारण पाँच, पूर्णिया दो, पश्चिमी चंपारण तीन, नवादा दो, दरभंगा दो, जमुई दो, समस्तीपुर तीन, बांका एक, बेगूसराय एक, गया एक, खगड़िया तीन, सहरसा एक, सीतामढ़ी एक एवं मुंगेर से एक की मौत हुई। अगली खबर, बेतिया में विधायक रश्मि वर्मा पर रंगदारी मांगने का आरोप, टीपी वर्मा कॉलेज के शिक्षकों ने दिया आवेदन। नरकटियागंज विधायक रश्मि वर्मा और कॉलेज प्रशासन आमने सामने हो गए हैं। दोनों ने एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगाकर पुलिस से शिकायत की है। एक तरफ टीपी वर्मा कॉलेज के कार्यों में हस्तक्षेप का आरोप लगाते हुए बुधवार को कॉलेज के शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मियों ने शिकारपुर थाना में आवेदन दिया है। वहीं विधायक रश्मि वर्मा ने भी फोन पर पुलिस से शिकायत की है। इधर बुधवार को कॉलेज के शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मियों ने पुलिस को दिए आवेदन में बताया कि बुधवार को कॉलेज में बीएड की आंतरिक मूल्यांकन परीक्षा ली जा रही थी। इसी बीच विधायक पहुंची और प्राचार्य की अनुपस्थिति में जबरन प्राचार्य कक्ष में प्रवेश कर गई। अगली खबर, चिराग पासवान ने कहा विपक्षी दलों की एकता भानुमति का कुनबा, कहा बैठक होने से पहले धाराशायी हो जाती है। जमुई पहुंचे सांसद चिराग पासवान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जमकर बरसे। उन्होंने 12 जून की विपक्षी पार्टी की होने वाली बैठक और भागलपुर अगवानी सुल्तानगंज के निर्माणाधीन पुल गिरने को लेकर कई सवाल उठाए। चिराग ने कहा कि पटना में बारह जून को होने वाली विपक्षी दलों की बैठक स्थगित हो गई है। यह तो स्वाभाविक ही था। विपक्षी एकता का प्रयास लंबे समय से किया जा रहा है। दो हजार चौदह दो हजार उन्नीस में भी किया गया था। यह एक ऐसा भानुमति का कुनबा है जो बनने से पहले धाराशायी हो जाता है। अगली खबर, शराब पीने से हुई है मौत तो बिना पोस्टमार्टम रिपोर्ट मिलेगा मुआवजा। Bihar में एक अप्रैल 2016 से शराबबंदी कानून लागू है और कहीं भी शराब पीने या इससे संबंधित कोई भी कार्य करने पर कठोर सजा का प्रावधान है। हालांकि इसके बावजूद इस कानून की वास्तु स्थिति किसी से छिपी नहीं है। ऐसे में अब नीतीश कुमार ने बड़ा निर्णय लिया है। सरकार ने फैसला किया है कि अब Bihar में शराब से किसी की मौत होती है तो उसके परिजनों को पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने का इंतजार नहीं करना होगा, बल्कि उससे पहले मुआवजा मिल सकता है। अगली खबर, किसान सलाहकार मानदेय वृद्धि की मांग को लेकर हड़ताल पर बैठे। बांका जिले के सभी प्रखंडों में अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। Bihar राज्य किसान सलाहकार संघ के आह्वान पर प्रखंड इकाई के किसान सलाहकार मानदेय वृद्धि की मांग को लेकर संघ के प्रखंड अध्यक्ष राजेश कुमार शर्मा उर्फ बुलटुन शर्मा के नेतृत्व में अनिश्चितकालीन हड़ताल का आयोजन किया। किसान सलाहकारों ने Bihar सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। संघ के प्रखंड अध्यक्ष राजेश शर्मा ने बताया कि हम किसान सलाहकार Bihar सरकार के दिए गए निर्देशों का पालन कर रहे हैं। दुर्गा पूजा, ईद, मुहर्रम एवं चुनाव के समय हम सलाहकारों को मजिस्ट्रेट की ड्यूटी देकर एक्स्ट्रा ड्यूटी कराई जाती है।
अगली खबर, जमीन मकान रजिस्ट्री कराने में फर्जीवाड़ा करना होगा मुश्किल, सरकार ने नियमों में किया बड़ा बदलाव। राज्य सरकार ने जमीन मकान और प्लॉट रजिस्ट्री के नियमों में बड़ा बदलाव कर दिया है। अब रजिस्ट्री कराने को लेकर आधार सत्यापन अनिवार्य होगा। जमीन रजिस्ट्री में किसी तरह की गड़बड़ी और फर्जीवाड़ा रोकने के लिए यह व्यवस्था की गई है। जमीन खरीदने और बेचने वाले व्यक्ति के अंगूठे और आयरिस से मिलान कर आधार का सत्यापन होगा। इसके बाद ही जमीन की रजिस्ट्री होगी। इस माह के अंत तक राज्य के सभी एक सौ सैंतीस रजिस्ट्री ऑफिस में यह व्यवस्था लागू हो जाएगी। अगली खबर, रेल हादसा को आरजेडी ने सामूहिक हत्या कहा। राजद प्रवक्ता बोले, कमजोर को बलि का बकरा बनाया जा रहा है। बालासोर रेल दुर्घटना पर राष्ट्रीय जनता दल के मुख्य प्रदेश प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव ने कहा कि यह रेल हादसा सिर्फ रेलवे की लापरवाही नहीं बल्कि कमजोर लाचार लोगों की सामूहिक हत्या है। वे आरजेडी ऑफिस में बुधवार को मीडिया से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने कहा कि रेलवे अधिकारी ने दो फरवरी को ही रेल मंत्रालय को पत्र लिखकर फॉल्ट बताया था। वहाँ पर पहले भी हादसा होते होते बचा था, लेकिन हर नई ट्रेन को हरी झंडी दिखाने वाले पीएम इसकी जिम्मेवारी नहीं ले रहे। अगली खबर, Bihar में शिक्षक नियमावली का विरोध तेज, शिक्षक संघ ने शिक्षण कार्य ठप करने की दी चेतावनी। Bihar के शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर द्वारा अध्यापक नियमावली 2023 पर दिए गए बयान को लेकर Bihar माध्यमिक शिक्षक संघ ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि Bihar में शिक्षा व्यवस्था अगर ठप होगी तो उसके लिए सरकार जिम्मेदार होगी। अध्यक्ष रघुवंश प्रसाद सिंह ने कहा कि सरकार जब तक नई नियमावली को वापस नहीं लेती और बिना शर्त शिक्षकों, शारीरिक शिक्षकों एवं पुस्तकालय अध्यक्षों को राज्यकर्मी घोषित नहीं करती तब तक हम आंदोलन जारी रखेंगे। उन्होंने कहा कि शिक्षा मंत्री शिक्षक अभ्यर्थियों को गुमराह कर रहे हैं। अगली खबर, तेजस्वी और नीतीश के बचाव में आए पप्पू यादव, पुल टूटने पर बीजेपी को घेरा, कहा सिंगला कंपनी ने नहीं भरा था टेंडर। जाप सुप्रीमो पप्पू यादव ने सुल्तानगंज में गंगा पुल टूटने के मामले में सिंगला कंपनी और बीजेपी को निशाने पर लिया। उन्होंने कहा कि सिंगला कंपनी को जब आठ स्टेट ने ब्लैक लिस्टेड कर दिया था तब 600 करोड़ से लेकर 2700 करोड़ तक का टेंडर Bihar में क्यों दिया गया, यह भ्रष्टाचार से जुड़ा मुद्दा है। उन्होंने कहा कि आठ स्टेट में सिंगला ब्लैक लिस्टेड थी, इनमें किस किस आईएएस और मंत्री की मिली भगत है। एक विधायक छह साल के बाद एक सवाल खड़ा करता है और एक आईएएस पर सवाल उठाता है। चौदह माह में दो बार पुल टूट गया है, बीजेपी शीशे में रहकर पत्थर फेंक रही है। अगली खबर, विपक्षी एकता में Bihar का महापेच, नीतीश कुमार विपक्षी एकता को बना रहे हैं, लेकिन Bihar की महागठबंधन में कई पेच। नीतीश कुमार भले विपक्षी एकता को लेकर पूरे देश के नेताओं को एकजुट करने की मुहिम में जुटे हो, लेकिन उनका महागठबंधन उनके हाथों से फिसलता जा रहा है। Bihar में महागठबंधन की सरकार में सात राजनीतिक दल यहाँ सरकार में भी शामिल है, लेकिन सभी दल हर मुद्दे को लेकर अलग अलग राय बना रहे हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को सबसे बड़ा झटका उनके ही दल में कभी मुख्यमंत्री रहे जीतन राम मांझी से लग सकता है। अगली खबर, स्मार्ट मीटर का विरोध, 12 को मुजफ्फरपुर बंद की तैयारी, मानव श्रृंखला बनाएगी civil society. Smart prepaid meter हटाओ संघर्ष समिति ने 12 जून को मुजफ्फरपुर बंद को सफल बनाने की तैयारी शुरू कर दी है। बुधवार को संघर्ष समिति की कोर कमेटी की बैठक हुई। सिविल सोसाइटी के प्रवक्ता शेरपुर पंचायत के सरपंच नंदन कुमार झा ने कहा कि लोग शांतिपूर्ण तरीके से अपने घर के आगे मानव श्रृंखला बनाकर स्मार्ट मीटर का विरोध करेंगे।